फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए होमगार्ड भर्ती प्रक्रिया का शॉर्ट नोटिफिकेशन लेकर आए हैं। यदि आप भी होमगार्ड विभाग में नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप सभी के पास एक सुनहरा मौका है, क्योंकि होमगार्ड भर्ती प्रक्रिया का शॉर्ट नोटिफिकेशन आ गया है। इसमें आपको दो प्रकार की वैकेंसीज बताई गई है, उन्नीस हज़ार और तीस हज़ार पोस्ट आपको बताई गई है। इसके बाद जो है आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन आठवीं और बारहवीं पास, यहाँ आपकी दसवीं पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखी जाएगी या नहीं रखी जाएगी वो जानकारी भी हम आपको शॉर्ट नोटिफिकेशन के आधार पर बताएंगे। और होमगार्ड भर्ती प्रक्रिया के अधिकारियों ने इस भर्ती प्रक्रिया को लेकर क्या कहा है वो भी हम आपको जानकारी बताएंगे। और इसके बाद जो सैलरी है इस बार तेरह हज़ार पाँच सौ से लेके आपको पंद्रह हज़ार रुपये प्रति महीना सैलरी दी जाएगी। और इसके साथ आपकी ऊंचाई इस भर्ती प्रक्रिया में एक सौ बासठ सेंटीमीटर से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है वो जानकारी भी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। तो इस वीडियो पे आप बने रहिए और यदि आप भी इस होमगार्ड भर्ती प्रक्रिया में शामिल होना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप अपने राज्य का नाम जरूर टाइप करें ताकि आपके राज्य संबंधित होमगार्ड भर्ती प्रक्रिया आपको सबसे पहले दिखा सकें। को लेकर आपके काफ़ी सारे क्वेश्चन थे। पहला क्वेश्चन था हाइट बार कितनी है, तो अभी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से हाइट बार दिखाएंगे, एजुकेशन क्वालिफिकेशन दिखाएंगे। तो सबसे पहले हाइट में आपको बताया गया मेल कैंडिडेट्स के लिए, तो मेल कैंडिडेट्स में यहाँ आपको बताया गया general, OBC, SC ST candidates, यानी कि इन चारों कैटेगरियों के लिए हाइट कितनी रखी गई है। तो आप देख सकते हो हाइट आपकी यहाँ रखी गई है 167, ठीक है, 167.7 सेंटीमीटर होना अनिवार्य है। इसके बाद जो है S C S T category candidates के लिए एक सौ बासठ पॉइंट छः सेंटीमीटर होना अनिवार्य है, ये आपकी जनरल की है। और इसके बाद चेस्ट विदाउट, यहाँ आपका चेस्ट आपको बताया गया है कि अठहत्तर पॉइंट आठ से लेके आपका इसमें चेस्ट होना चाहिए S C S T category candidates के लिए 76.5 सेंटीमीटर। इसके साथ फिर आपका चेस्ट इसमें बताया गया है फुलाव के साथ तिरासी पॉइंट आठ सेंटीमीटर है और इसके साथ इक्यासी टू पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। तो यहाँ देख सकते हो फ्रेंड्स, ये आपका इसमें नॉर्मली फिजिकल होगा, ठीक है, यानी कि आपकी हाइट पहले एक सौ बासठ सेंटीमीटर थी, अब इसे बढ़ा के एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर कर दी है। इसके साथ फ्रेंड्स फिर आपको बताया है फॉर फीमेल कैंडिडेट, यानी कि फीमेल कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए जो हाइट है वो सबसे पहले जनरल और ओबीसी एक सौ बावन सेंटीमीटर है, एस सी एस टी की यहाँ रखी गई एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर है। यदि हाइट है तो वे सभी महिलाएं इस भर्ती प्रक्रिया में फॉर्म अप्लाई कर सकती है। अभी हम बात करेंगे एज की, एज के बाद बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, क्योंकि एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी चेंज कर दी गई है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर यहाँ अपडेट में आपको बताया गया है होमगार्ड बनने के लिए अब इंटर पास होना जरूरी है। ये किस राज्य में लागू किया गया है वो जानकारी हम आपको बताएंगे। इसमें फिर आपको बताया गया विभागीय मंत्री ने कहा जल्द होगा, जो इसकी नियमावली है उसमें भी परिवर्तन किया जाएगा, यानी कि जो रूल्स लागू होंगे उनमें बड़ा बदलाव किया जा रहा है। हाइट को लेकर भी हम आपको जानकारी पहले दे चुके हैं कि हाइट में भी आपका इसमें हाइट बार को बढ़ाया गया है। और इसके बाद इसमें सबसे पहले आपको बताया गया प्रदेश में होमगार्ड बनने के लिए अब कम से कम इंटर पास होना जरूरी है। होमगार्ड महकमा इस पर विचार कर रहा है। तो अभी ये फाइनली लागू नहीं हुआ है। काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे कि क्या ये फाइनली लागू कर दिया गया है, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन बारहवीं पास ही रखी जाएगी। आप भी देख सकते हो यहाँ ये विचार कर रही है सरकार और ये रूल्स चेंज कर सकती है सरकार, इसीलिए नोटिफिकेशन को रिलीज़ नहीं कर रही सरकार, क्योंकि अभी आपको पता होना चाहिए कि एक दो दिन में इसका नोटिफिकेशन आने वाला है। अभी आप काफ़ी समय से इंतजार कर रहे हो कि कल आ रहा है या सात दिन बाद में नोटिफिकेशन आ रहा है, तो फाइनली अभी आपका नोटिफिकेशन नहीं आएगा, आपको एक हफ्ते का और इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि नियमावली में इसमें चेंज किया जा रहा है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर भी चेंज किया जा रहा है, हाइट बार को लेकर भी चेंज किया जा रहा है और वैकेंसियों को लेकर इसमें जो है विभाग के पास कंप्लीट डाटा नहीं है कि इस बार उन्नीस हज़ार वैकेंसी निकालें या तीस हज़ार वैकेंसी। वो जानकारी भी हम आपको न्यूज़ के माध्यम से ही बताएंगे, लेकिन यहाँ पहले जान लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर और इसमें आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है और वेतन भी, क्योंकि एक बड़ी भर्ती प्रक्रिया आएगी तो वेतन का इशू भी चलेगा, तो वेतन कैसे होगा। तो सबसे पहले आप देख सकते हो इसमें बताया कि होमगार्ड का मानदेय अब सिपाही के न्यूनतम वेतन के बराबर भी होगा, यानी कि न्यूनतम वेतन के बराबर अब वेतन आपको होमगार्ड भर्ती प्रक्रिया में मिलेगा, यानी जो मानदेय है आपको मिलेगा। तो इसके लिए आप जरूर अप्लाई करें, क्योंकि हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपको गवर्नमेंट जॉब की अपडेट या जो नोटिफिकेशन है वो दिखाया जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट बॉक्स में आप अपना राज्य का नाम टाइप जरूर करें। तो यहाँ आपको ये अपडेट्स बताए गए होमगार्ड भर्ती प्रक्रिया को लेकर, के साथ वैकेंसी को लेकर आपका जो डाउट्स था कि उन्नीस हज़ार वैकेंसीज निकालेंगे या तीस हज़ार वैकेंसीज निकालेंगे, वो डाउट्स भी हम आपका यहाँ क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले आप देख सकते हो ये न्यूज़ है उन्नीस सॉरी तीस हज़ार महिला होमगार्डों की होगी भर्ती, लंबे समय से खाली पड़े हैं विभाग में हजारों पद। तो ये आपकी न्यूज़ बताई गई है कि तीस हज़ार महिला अभ्यर्थियों के पद खाली हैं। तो फाइनली विभाग उन्नीस हज़ार पदों पर ही भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट करवाएगा। तो आप न्यूज़ भी देख सकते हो, इसमें आपको बताया गया है होमगार्ड विभाग में तीस हज़ार महिला कर्मियों की भर्ती प्रक्रिया की तैयारी है। विभाग ने इसके लिए एक प्रस्ताव तैयार कर लिया जिस पर जल्दी सीएम कार्यालय निर्णय लेगा। तो ये जल्द ही निर्णय लेगा, आचार संहिता से पहले यह नोटिफिकेशन आ सकता है, आचार संहिता से पहले नोटिफिकेशन आ सकता है। फिर आपको बताया गया है इसमें प्रशिक्षण के लिए भी बढ़ेगा समय, यानी कि जो आपका ट्रेनिंग बेस है वो बढ़ाया गया है। आपका बयालीस दिन मिलता था, अब जो है इसे आगे बढ़ा के बासठ दिन का किया गया है, यानी कि जो पहले आपका ट्रेनिंग बेस था वो बयालीस दिन का था, अब इसे बासठ दिनों का कर दिया गया। तो आपके पास एक सुनहरा मौका है, जैसे ही इसका फॉर्म निकल के आए तो अप्लाई कर देना, क्योंकि आपके पास एक बड़ी वैकेंसी का नोटिफिकेशन होगा तो आपका इसमें सिलेक्शन भी हो सकता है। काफ़ी सारे फॉर्म भी अप्लाई कर अप्लाई होंगे, तो आप अपना फॉर्म अप्लाई कीजिए और इस भर्ती प्रक्रिया की अच्छे से तैयारी कीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही लेटेस्ट जॉब के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।